हेलो, आज हम बनाने जा रहे हैं पाव भाजी और देखो इसके लिए मैंने ये सारी सब्जियाँ ली हैं। ली हैं ये सारी सब्जियाँ। आप अपनी पसंद की सब्जियाँ ले सकते हैं। और आज हम बनाएँगे पाव भाजी। ये रखे हैं पाव।
ये रखे आधा किलो।
चलो तैयारी करते हैं अब इन सबको। काट काट लेते हैं, काट, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं। तो जी मैंने सारी सब्जियाँ काट के तैयार कर ली हैं और अब हम इनको छोंक देंगे। और ये केवल सिंपल ही छोंकनी है, तेल और जीरे में, घी और जीरे में भी छोंक सकते हैं आप, जिसमें आपका मन कर सके ऐसे ही छोंक लें। मैंने तेल चढ़ा दिया, जीरा डाल दिया इसमें, थोड़ा सा हींग डाल दूँगी, थोड़ा सा हींग डाल दिया मैंने। और जो भी मैंने सब्जियाँ काट ली हैं सारी, जितनी भी मैंने अभी आपको दिखाई थी, ये बैंगन है। और ये सब मोटे काटो आप पतले काटो, सब ठीक हो जाते हैं बाद में बनने के बाद। ये पत्ता गोभी डाल दी है थोड़ी सी। और ये देखो ये गाजर, पेठा, घिया, तोरी, जितना भी सामान मेरे पास था सब्जियों में, वो सब मैंने थोड़ा थोड़ा लिया था और सब काट के इसी में डाल दिए हैं। और मैंने दो आलू भी डाले हैं इसमें। तड़का हम इसमें बाद में लगाएंगे, तो अभी मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी, मिर्च और साबुत धनिया, ये सूखा धनिया पिसा हुआ और नमक डाल दिया है। इसमें ज़्यादा मसाले हमें नहीं डालने हैं क्योंकि हम मसाले सारे अच्छे से डालेंगे, लेकिन ये सब्जियां उबलेंगी तो ज़्यादा फिक्की सी लगेंगी, इसलिए थोड़े थोड़े से मसाले इसमें मैंने डाल दिए हैं। इसलिए हल्का सा छोंक लगाया है ताकि अजीब सी ना लगे। और बहुत लोग बहुत बारीक बारीक भी काटते हैं भाजी की सब्जियां, आप जैसा आपका मन करे वैसी काट सकते हैं, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। मैं जल्दी में थी तो मैंने इसलिए थोड़ा सा मोटा मोटा ही इनको काट लिया है। और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसमें चार सीटी लगा लेंगे। चार सीटी में बिल्कुल अच्छे से गल जाएंगी और फिर इनको मैश कर लेंगे। चार सीटी आने तक अब हम इन्हें पकाएंगे। तब तक हमने देखो जो ये छोंक के लिए सामान लिया है, इसको हम काट पीट के तैयार कर लेते हैं अच्छे से। मटर भी हम बाद में ही डाल लेंगे, पनीर भी बारीक बारीक काट लेंगे। और ये सब्जियां हमारी अब इसमें और सीटी आनी है तब तक। देखो मैंने सब्ज़ियाँ काट ली हैं, अदरक और प्याज एक जगह रख लिया है काट के, और ये मटर अलग निकाल के रख लिए हैं, बारीक बारीक पीस कर लिए हैं इसके पनीर के भी, और ये ये भी बारीक बारीक काट लिया है, टमाटर भी। तो जब तक मेरी सब्ज़ियाँ पकी मैंने सब तैयारियाँ ये कर ली थी प्रॉपर। और ये मक्खन है जो घर में हम बनाते हैं, वही मक्खन है। मैं मैंने बाज़ार का यूज़ नहीं किया, मैं कम यूज़ करती हूँ बाज़ार का मक्खन, मैं घर में ही बना के रखती हूँ मक्खन। जब भी मक्खन बनता है एक कटोरी अलग रख देते हैं, तो वो जब भी बच्चों को खाना हो या कुछ बनाना हो तो उसमें काम आ जाता है। ये पाव मैंने सब अलग करके रख लिए हैं, तब तक हम भाजी छोंक देते हैं। भाजी के लिए मैंने लिया है तेल, और देखो ये सब्जियाँ हमारी कितनी अच्छी हो गई, इन्हें हम अच्छे से मैश कर लेंगे। इस तरह चमचे से भी हो जाती है मैश तो, अगर आपको आपके पास वो स्टील वाला मैसर हो तो, मेरे पास तो ये लकड़ी का ही मैसर है, तो मैंने इसी से इन्हें अच्छे से मैश कर लिया। देखो कितनी अच्छी हो गई है, और भाजी ऐसी ही होती है मैसी सी। इसमें मैंने डाल दिया जीरा, हींग, प्याज, और अच्छे से हम इसे भून लेंगे। प्याज को थोड़ा ट्रांसपेरेंट सी हो जाए तब तक अच्छे से भून के तब इसमें हम बाकी सामान डालेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर, और टमाटर भी अच्छे से थोड़े गल जाएंगे तब हम इसमें मसाले डालेंगे। थोड़ा सा ढक देते हैं जिससे टमाटर थोड़े जल्दी गल जाएंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। नमक डाल दिया है मैंने इसमें, थोड़ी सी लाल मिर्च, हल्दी, और ये मैंने डाला है पाव भाजी मसाला, दो चम्मच, दो बड़े चम्मच पाव भाजी मसाला, दो किसी भी कंपनी का हो आपका या तो ये आप मैंने दो चम्मच डाला है। ये मैंने डाली है इसमें देगी मिर्च, क्योंकि देगी मिर्च से ना अच्छा सा कलर आ जाता है इसमें, बढ़िया सा। इसे ढक के हम थोड़ी देर पका लेंगे अच्छे से। अभी इस टमाटर वमाटर अच्छे से पक गए हैं तो इसमें मैंने मटर डाल दिए हैं। ये ये भी थोड़ी भुन जाएंगी इसमें, वैसे तो ये उबली हुई हैं तो ये अच्छे से। और ये जो मैंने मक्खन लिया था, देखो ये इसमें खूब ज़्यादा मक्खन लगता है, तो इसलिए मैंने ये काफ़ी सारा मक्खन इसमें डाल दिया है, क्योंकि इसमें ना अच्छा सा टेस्टी सा जो फ्लेवर आता है वो मक्खन से ही ज़्यादा आता है। पाव भाजी में हुआ, दाल मखनी में हुआ, देखो, ये कितना घी इसके ऊपर ऊपर आ रहा है। तो इसमें हम अपने, हमने जो ये पनीर काट के रखा था बारीक बारीक, इसको भी आधा डाल देंगे। तो आधा मतलब बाद में गार्निश के लिए रख लेंगे, जब बाद में हम इसको सजाएंगे। और अब मसाले भुन के तैयार हो गए थे तो मैंने भाजी भी डाल दिया इसमें। आपको जितनी पतली रखनी है या थिक रखनी है, जैसा आपका खाने का मन है, आप वैसा इसमें उसके हिसाब से पानी डाल सकते हैं। और इसको चलाते हुए अच्छे से चार पाँच मिनट भून लेंगे। जब इसमें बॉईल आ जाएगा तो ये तैयार हो जाएगी। देखो अच्छे से बॉईल आ रहा है। ये मैंने कम से कम पाँच से छः मिनट पकाई। अब इसको एक दो बार और चला के हम देखो अब ये तैयार है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया जो मैंने काट के धो के रख लिया था। और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा पनीर जो हमने बचाया था। और अभी भी मैंने थोड़ा सा बचा लिया है। देखो ये मैंने सर्व कर दी है सबके लिए एक बाउल में। सब अब जब खाएंगे, मैं मक्खन लगा दिया है, ऊपर से डाल दिया है थोड़ा सा पनीर। देखो कितनी टेस्टी लग रही है देखने में। आ जाइए, पाव सिक रहे हैं, आप भी खा लीजिए। और अब मैं सेक रही हूँ पाव। तो पाव सेकने के लिए मैंने तवा गरम किया और उस पर लगा दिया है मक्खन, क्योंकि मक्खन में जो सेकने का टेस्ट है वो घी में भी नहीं आता। आप देसी घी में सेको इनको और मक्खन में सेको, एक अलग ही, क्योंकि मक्खन में थोड़ी खटास होती है ना, तो उसका फ्लेवर अलग ही आता है। तो ये मैंने अच्छे से दोनों तरफ से सेक लिए हैं। जैसी ये शादियों में मिलती है या होटलों में मिलती है, टेस्ट बिल्कुल वैसा है। क्योंकि जब तक आपके पास वीडियो पहुंच रही है तो तब तक तो बनाई खाई जा चुकी है, तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि टेस्टी बनी थी बहुत ज़्यादा। तो अब मैं सर्व कर देती हूँ। देखो प्लेट लगा दी है, किसी एक पर्सन के लिए तो सर्व कर ही देती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि किसको कैसी लगी। तो आप ऐसे सर्व करें इसको बिल्कुल गर्मा गर्म। और मैं और भी पाव सेक देती हूँ सबके लिए। आप ऐसे मक्खन लगा कर इन्हें किसी चीज़ से जो ढक्कन वगैरह होता है उससे दबा के तब सेकें, तब ये थोड़े अच्छे और करारे से हो जाते हैं इस तरह सेकने से। बस अपने हाथ को बचाते हुए आप इन्हें सेक सकते हैं। आप ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं, ब्रेड सेक के ब्रेड के साथ खाइए। देखो सब खा रहे हैं और मैं पाव सेक के लिए आई हूँ और इनके लिए, और मैंने मक्खन भी यहीं रख रखा है और भी एक्स्ट्रा, किसी को एक्स्ट्रा मक्खन खाना है तो आप एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं।
बताओ बे कैसी बनी है?
बहुत बढ़िया।
पायल कैसी बनी है? ओहो हो।
देखो ना। हाँ जी पिताश्री बताइए कैसी बनी है?
<laughs>
स्वादिष्ट।
चलो ठीक है जी, धन्यवाद।
डिलीशियस।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलती हूँ फिर, बाय बाय।